Hello friends, you are most welcome in our channel tutorial planet. ये चैप्टर है Story of English जो क्लास 11th और 12th दोनों के लिए है। उसमें तीसरा चैप्टर है जिसका नाम है old English. ये स्टोरी ऑफ इस बुक का ही नाम है Story of English, ठीक है। इंग्लिश की स्टोरी, इंग्लिश का शुरुआत कहाँ से हुआ, ठीक है। और ये, ये जो अभी हम मॉडर्न इंग्लिश में, हम लोग जो मॉडर्न इंग्लिश पढ़ रहे हैं, तो वो उसका शुरुआत कहाँ से हुआ, वहाँ से लेकर के उसके स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक इस पूरे बुक में, ठीक है। पतला सा बुक है, इसमें दिया गया है। तो इसका दो चैप्टर मैं पढ़ा चुका हूँ, ये तीसरा चैप्टर है old English के बारे में। तो हम लोग पढ़ेंगे कि old English की शुरुआत कहाँ से हुई, old English के बाद मिडिल इंग्लिश और उसके बाद मॉडर्न इंग्लिश पढ़ेंगे, ठीक है। old English की शुरुआत कहाँ से हुई इसके बारे में चलिए पढ़ते हैं। है the first period in the history of English, English के इतिहास का जो पहला पीरियड है, जो पहली अवधि है, ठीक है, उसी को हम old English कहते हैं। तो इंग्लिश के इतिहास में, इंग्लिश के हिस्ट्री में जो फर्स्ट पीरियड है, is referred to by one of the following names, उसे हम इस तीन नामों से जानते हैं। कौन कौन से name? Old English, old English भी बोल सकते हैं, एंग्लो सैक्सन, एंग्लो सैक्सन भी कहा जाता है, एंड एंग्लो सेल्टिक, और एंग्लो सेल्टिक भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर old English ये तो ठीक है नाम, अब एंग्लो सैक्सन और एंग्लो सेल्टिक जो है इस दोनों को, इस दोनों के बारे में बता दूं। एंग्लो सैक्सन के बारे में मैंने पहले चैप्टर में बहुत ही अच्छे से बताया है, ठीक है। चलिए एक बार फिर से बता देते हैं, क्योंकि इस चैप्टर में बार बार एंग्लो सैक्सन जो वर्ड है वो बार बार आएगा, तो मैं बार बार नहीं बताऊंगा, एक ही बार मैं शुरू में अच्छे से समझा देता हूँ कि एंग्लो सैक्सन का मतलब क्या होता है। तो चलिए देखते हैं, लिखा हुआ है पहले चैप्टर में, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि जर्मनी के लोग, जो जर्मनी के जो आक्रमणकारी थे, जिन्होंने आक्रमण किया था ब्रिटेन में, ठीक है, तो वहाँ की जो जनजाति थी, ट्राइब्स थी, न, उस वो तीन ट्राइब्स मिल करके, वो जनजाति, जाति होता है, जाति जनजाति, तो वो तीन जाति, तीन जनजाति, एंगल्स, सैक्सन्स एंड जूट्स, ये तीनों मिलके क्या कहलाते थे? एंग्लो सैक्सन्स कहलाते थे, ठीक है। जिन्होंने इंग्लैंड पर आक्रमण किया था कितने ईस्वी में? फिफ्थ सेंचुरी में, पाँचवीं शताब्दी में, ठीक। और इसी एंग्लो सैक्सन्स ने, इसी यहाँ के जनजाति के जो लोग जो आए थे इंग्लैंड पर, जिन्होंने आक्रमण किया, इंग्लैंड पर जिन्होंने कब्जा किया, उन्हीं लोगों ने ये इस लैंग्वेज को जन्म दिया, ठीक है, इस लैंग्वेज को बनाया, और इस देश का नाम भी उन्होंने ही लगा रखा इंग्लैंड। और यहाँ पे है Anglo Saxons were Germanic people, Germany के लोग थे वो Anglo Saxons, who lived in north and west Europe, present day Denmark, Germany and Holland. जो लोग डेनमार्क, जर्मनी एंड हॉलैंड में रहने वाले थे जर्मनी में, वो उसी लोगों को, उन्हीं लोगों को एंग्लो सैक्सन कहा जाता है। क्लियर है? चलिए अब पढ़ते हैं आगे।
तो एंग्लो सैक्सन तो समझ में आ गया। अब है एंग्लो सेल्टिक किसे कहा जाता है? तो एंग्लो सेल्टिक का मतलब जो एंग्लो सेल्टिक जो है, एंग्लो सैक्सन के आने से पहले, एंग्लो सैक्सन के आने से पहले जो इंग्लैंड में, ब्रिटेन में जो जाति जनजाति रहती थी उसे एंग्लो सेल्टिक कहा जाता है, ठीक है। ब्रिटिश, ब्रिटेन के लोगों के जो पूर्वज हैं उन्हें हम लोग एंग्लो सेल्टिक क्या कहते हैं, उन्हें एंग्लो सेल्टिक कहा जाता है, ब्रिटिश के लोगों के पूर्वजों को। ये तीनों क्लियर है? हाँ। उसके बाद पढ़ते हैं आगे। हाउएवर, यद्यपि the earlier two names are more popular and used used more often. ये जो शुरू के दो नाम हैं, old English और एंग्लो सैक्सन, ये बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, ज़्यादा लोकप्रिय हैं, इसका यूज़ नहीं किया जाता है क्योंकि ये बहुत पुरानी जनजाति थी, ठीक है। The history of English begins with the coming of, English का इतिहास बिगिंस शुरू होता है with the coming of Anglo Saxons from Europe. Europe से एंग्लो सैक्सन के आने के बाद इंग्लिश का इतिहास शुरू होता है। टू मेनलैंड ब्रिटेन, और एंग्लो सैक्सन कहाँ पे आए थे? मेनलैंड ब्रिटेन में आए थे, इंग्लैंड में आए थे, ठीक है। This period is from A D four hundred forty nine to A D one hundred sixty six. A D चार सौ उनचास से ए डी दस सौ छियासठ ईस्वी तक के जो, तक का जो पीरियड है, ठीक है, उस पीरियड में these two dates, ये जो दोनों डेट हैं, सिग्निफाई टू मेजर इन्वेशंस, वो दो मुख्य इन्वेजन का मतलब होता है आक्रमण, दो मुख्य आक्रमण के बारे में बताते हैं, सिग्निफाई करते हैं। That change the course of history, जिसने इतिहास को बदल दिया, जिसने इतिहास को बदल दिया इस दो डेट ने। The Anglo Saxons were fierce, जो एंग्लो सैक्सन थे, एंग्लो सैक्सन जो जर्मेनिक पीपल थे वो बहुत क्रूर थे। वार लाइक ट्राइब्स, जो ऐसी जनजाति थी जो युद्ध करना पसंद करती थी, फ्रॉम यूरोप, जो कहाँ से थी? यूरोप से थी। And their invasion in 449, और उनका आक्रमण जो कितने ईस्वी में हुआ था? चार सौ उनचास ईस्वी में, changed Celtic Britain into Germanic England, जिसने सेल्टिक ब्रिटेन को, बता दें, बताए हैं कि पहले सेल्टिक ब्रिटेन था, एंग्लो सेल्टिक था, ठीक है, उसने सेल्टिक ब्रिटेन को क्या बना दिया आक्रमण करके? जर्मेनिक इंग्लैंड बना दिया। द नॉर्मन कंक्वेस्ट, जो नॉर्मन कंक्वेस्ट है, नॉर्मन जगह का नाम है और कंक्वेस्ट का मतलब होता है विजय।
In AD 1066 resulted in the infusion of a large number of French words. Infusion का मतलब होता है संचार करना, प्रवाह करना। तो नॉर्मन का जो विजय हुआ दस सौ छियासठ में, जो नॉर्मन नाम का जगह जब जीता उन्होंने, तो इसके रिजल्ट में क्या मिला, मतलब इन्फ्यूज़न मिला, प्रवाह मिला, संचार मिला, किस चीज़ का, of a large number of French words, बहुत बड़ी संख्या में फ्रेंच वर्ड्स जो हैं वो into the vocabulary of English, English के वोकेबुलरी में आ गए, क्योंकि वो फ्रेंच लोगों का जो भाषा, अब देखिए एक देश का जब आक्रमणकारी जब दूसरे देश पर आक्रमण करता है, उसे जीतता है, वहाँ पर राज करता है, तो वो अपने देश का जो वोकेबुलरी है वो उस देश के वोकेबुलरी के साथ मैच करके मैच हो जाती है दोनों, ठीक है। तो इंग्लिश के वोकेबुलरी में बहुत बड़ी संख्या में फ्रेंच वर्ड्स आ गए फ्रॉम यूरोप, यूरोप से टू मेनलैंड ब्रिटेन, यूरोप से कहाँ पर आ गए, मेनलैंड ब्रिटेन में इंग्लिश लैंग्वेज में आ गए। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। The relationship between the Celts and the invaders is difficult to describe accurately. In Celt और जो इन्वेडर थे, जो आक्रमणकारी थे, उन दोनों के बीच में जो रिलेशन था, ठीक है, दोनों के बीच का जो रिलेशनशिप था, संबंध था, उसे डिस्क्राइब करना, वर्णन करना जो है वो करेक्टली वर्णन करना वो थोड़ा कठिन है। बट they seemed, लेकिन ऐसा मालूम पड़ता है, to have settled down side by side in more or less peaceful contact with the Anglo Saxons. जो आक्रमणकारी थे वो वहाँ पर ब्रिटेन के साइड साइड से अपना बैठ गए थे, ठीक है, अपना घर बना लिया था, स्थापित हो चुके थे। किसके कांटेक्ट में, एंग्लो सैक्सन के कांटेक्ट में। एंड कंबाइंड टू प्रोड्यूस, और दोनों वो सब क्या हुए, मिल गए, कंबाइन हो गए। किस लिए कंबाइन हो गए, और सबने मिलकर, उन वो लोगों ने मिलकर, वो जो एंग्लो सैक्सन और वो जो इन्वेडर्स और सेल्ट्स जो थे, ये सब मिलकर के क्या बनाया, प्रोड्यूस सेवन किंगडम्स, सात देश बनाए, किंगडम साम्राज्य बनाया, known as the, known as the Saxons, जिन्हें क्या, known as the Anglo Saxon heptarchy, जिसे एंग्लो सैक्सन हेप्टार्की के नाम से जाना जाता है। एंग्लो सैक्सन हेप्टार्की के अंदर में सात महा साम्राज्य आते हैं। सातों साम्राज्य का पिक आप देख सकते हैं, फोटो आपके स्क्रीन पर है, ठीक है, और सातों का नाम भी देख सकते हैं। The leadership of these kingdoms, इस किंगडम के, इस साम्राज्य के जो लीडरशिप हुए, राजनीतिक के हुए, gradually passed into the hands of the Saxons, वो धीरे धीरे सैक्सन के हाथों में चला गया, because of their better political understanding, क्योंकि उनकी राजनीतिक समझ ज़्यादा अच्छा था।
The Celtic language, जो सेल्टिक लैंग्वेज थी, वेयर, अब बता दिए हैं कि एंग्लो सैक्सन के आक्रमण से पहले जो लैंग्वेज चलता था इंग्लैंड में उसे सेल्टिक लैंग्वेज कहते हैं। क्लियर है? हाँ, ध्यान रखें। The Celtic languages were not used for any purpose, किसी भी पर्पस के लिए सेल्टिक लैंग्वेज का यूज नहीं किया जाता था बाय देम, उन लोगों के द्वारा, एंग्लो सैक्सन के द्वारा। Neither did these languages influence the Saxons, और ना ही इन लैंग्वेज ने सैक्सन्स को ज़्यादा प्रभावित किया। Therefore only a handful of Celtic word, इसलिए हैंडफुल मतलब एक मुट्ठी सेल्टिक वर्ड एग्जिस्ट टुडे, आज के दिन में एग्जिस्ट करते हैं, उनका अस्तित्व है मुट्ठी भर सेल्टिक वर्ड्स का। And most of them are names of places और रिवर्स, और मीन उनमें से बहुत सारे वर्ड्स किस चीज़ के हैं, जगह के हैं और नदियों के हैं, ठीक है। Some of these better known are the following, उनमें से कुछ ऐसे नाम हैं जिन्हें आप लोग पहचानते होंगे। डोवर, कम्बरलैंड, केंट, लंदन, ठीक है, लंदन, यॉर्क, न्यूयॉर्क, ये सब जगह के नाम थे। और नदियों के नाम एवोन, थेम्स, ट्रेंट, डी, डरवेंट, ये सब नदियों के नाम है। तो ये सब जो है वो सेल्टिक वर्ड्स हैं, ठीक है, ये इंग्लिश के वर्ड्स नहीं है, सैक्सन्स के वर्ड नहीं है। सम ट्रेसेस, कुछ ट्रेस जो है, ट्रेस मतलब होता है कुछ जो अवशेष है। Some traces of Britain's Celtic past, जो ब्रिटेन का जो सेल्टिक पास्ट है, are also preserved in the first syllable of the names of some towns and districts in present day England. आज के इंग्लैंड के कुछ शहर और कुछ जिला के कुछ जिला के कुछ जिला के जो नाम है, ठीक है, वो वो आ जाते हैं, अभी भी उसका ट्रेस मिलता है। और ये सब जगह के नाम क्या सब हैं, जैसे मैनचेस्टर, विंचेस्टर, फोरसेस्टर, ग्लाउसेस्टर, ठीक है, ये सारे जो नाम हैं वो सब आप पढ़ लीजिएगा। Another class of Celtic words preserved in modern English are words connected with religion और रिलीजियस एक्टिविटीज़। और अदर जो सेल्टिक कुछ वर्ड्स हैं जो धर्म या धार्मिक काम से जो जुड़े हुए शब्द होते हैं, उस शब्द में भी आपको कुछ सेल्टिक वर्ड्स मिल जाएंगे। मतलब इंग्लिश का जो सबसे पुराने वंशज थे, अंग्रेजों के जो सबसे पुराने वंशज थे, उनके जो वर्ड्स हैं वो सेल्टिक वर्ड्स कहलाते हैं। तो वो वर्ड आपको कुछ धार्मिक या धार्मिक काम से रिलेटेड कुछ वर्ड आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं। अब है dialects of old English. Old English की बोली, डायलेक्ट मतलब होता है बोली। देखिए बोली में और भाषा में अंतर होता है, ठीक है। जो भाषा का अपना ग्रामर होता है, लैंग्वेज जो होता है, भाषा का लैंग्वेज का अपना ग्रामर होता है, अपना उसका उसका एक लिपि होता है, ठीक है। तो लेकिन बोली में, बोली का कोई ग्रामर नहीं होता, समझ रहे हैं। तो इंग्लिश का डायलेक्ट क्या सब है, वो कहाँ कहाँ बोली जाती थी। The there is a clear line of descent from the speech of the Anglo Saxons to modern English in matters of sound, vocabulary, grammar and spelling. Anglo Saxons वाले लैंग्वेज को, ठीक है, और मॉडर्न इंग्लिश जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, एंग्लो सैक्सन वाला जो इंग्लिश था उसमें और मॉडर्न इंग्लिश में दोनों का जो डिफरेंट करने, जो उस दोनों को अगर हम अलग करना चाहें तो किस आधार पर अलग कर सकते हैं? साउंड के आधार पर, वोकेबलरी के आधार पर, ग्रामर और स्पेलिंग के आधार पर, क्योंकि दोनों में आकाश पाताल का अंतर है, एंग्लो सैक्सन वाले अंग्रेजी में, old English में और मॉडर्न इंग्लिश में। But old English was not a single uniform language, लेकिन old English जो है, old English जो था वो एक सिंगल यूनिफॉर्म लैंग्वेज नहीं था, मतलब एक भाषा नहीं थी। We can distinguish four dialects in old English. Old English में चार तरह की बोली बोली जाती थी, चार तरह का डायलेक्ट मिला करके old English बना हुआ था। They are Kentish, Kent language, Northumbrian, Northumbrian language, Mercian language and West Saxon language. ये चारों मिलके इंग्लिश लैंग्वेज बना था। Thus it can be said, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है दैट कि old English was डायलेक्टियल। जो old English था वो क्या था? डायलेक्टियल था, एक बोली वाली भाषा थी, उसका कोई अपना ग्रामर नहीं था, अपना कोई लिखने का तरीका नहीं था, इस तरह से। This is understandable, ये समझने लायक है, because three different Anglo Saxon tribes, क्योंकि तीन अलग अलग एंग्लो सैक्सन की जाति प्रजाति वेयर इन्वॉल्व्ड, इसमें इन्वॉल्व थे, and it was but natural that a variety in English existed, और इसलिए इंग्लिश लैंग्वेज में एक अलग अलग तरह की वैरायटी जो है वो एग्जिस्ट करती है, अलग अलग तरह की वैरायटी आपको मिलती है, ठीक है, old English में। उसके बाद है some characteristics of old English. Old English की कुछ विशेषताएं क्या हैं? Some features of old English make it very difficult to read and understand the text of this period. English की कुछ, old English की कुछ विशेषताएं हैं जो इसे बनाती है, मेक it, इसे बनाती है वेरी डिफिकल्ट, बहुत कठिन बना देती है old English को पढ़ने में और समझने में। The text of this period, इस पीरियड के, इस अवधि के टेक्स्ट को, इस अवधि के वर्ड को पढ़ने में बहुत कठिन और समझने लायक, ऐसा बहुत कठिन बना देती है कि आपको समझ में नहीं आएगा, आप पढ़ नहीं पाएंगे। अभी का जो इंग्लिश है और old English बहुत ही जो है दोनों डिफरेंट है, ठीक है। तो ऐसी कुछ विशेषताएं हैं। The language looks different, वो भाषा old English जो है वो एकदम अलग दिखती है, डिफरेंट दिखती है। Because of its alien spelling, किसकी, क्योंकि इसकी जो स्पेलिंग थी वो एलियन स्पेलिंग थी, मतलब एक अजीब अपरिचित स्पेलिंग थी, जिस जिस स्पेलिंग से हम लोग परिचित नहीं हैं, ठीक है। आपके बुक में भी एक पोएम है sweetest love I do not go, तो गो की स्पेलिंग क्या है, जी ओ ई। कितने बच्चे उसको गोए पढ़ते हैं, जोए पढ़ते हैं, समझते हैं, समझ रहे हो। तो वो जो वर्ड स्पेलिंग थी वो एकदम एलियन स्पेलिंग थी, अनफैमिलियर अपरिचित वोकेबुलरी, ठीक है, जिस वोकेबुलरी जिसका अर्थ हम लोगों को नहीं पता होगा, and a totally different grammatical structure, और उसका जो ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर था वो आज के ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर से बिल्कुल अलग था। The writing system of of old English, old English का जो लिखने का तरीका था is very different from what, वो बिल्कुल अलग था what we have find with today, जिस इंग्लिश से आज हम परिचित हैं, जिस इंग्लिश को आज हम जानते हैं, उससे बिल्कुल अलग था उसके लिखने का तरीका। When the Anglo Saxons came to England, जब एंग्लो सैक्सन इंग्लैंड आए, Germanic people, they used a system of writing, उन लोगों ने लिखने का एक तरीका अपनाया, which was in use in northern and western part of Europe, जो यूरोप के उत्तरी और पश्चिमी, ठीक है, पश्चिमी भागों में लिखने का तरीका था वो उन्होंने अपनाया। Present day Germany and Scandinavia, आज के दिन में जिसे हम जर्मनी और स्कैंडिनेविया कहते हैं, तो वहाँ के लोग जब आए वहाँ पर इंग्लैंड में, तो उन्होंने यहाँ इस दोनों जगह पे जो लिखने का तरीका था, राइटिंग सिस्टम था, उसे वहाँ पर अपनाया, ठीक है। The writing system used the runic alphabet, this writing system used the runic alphabet, इस राइटिंग सिस्टम ने रूनिक अल्फ़ाबेट का यूज़ किया। रूनिक अल्फ़ाबेट क्या है, आप लोग पिक देख सकते हैं, लाइन अलग अलग लाइन से बना हुआ लेखा, जैसे कुल्हाड़ी का, कुल्हाड़ी कैसा होता है, तो कुल्हाड़ी के जैसे सेवन जैसे हुआ, ठीक है, कुल्हाड़ी की तरह। इस तरह से आप देख सकते हैं, फोटो आपके स्क्रीन पर होगा, जिसे हम लोग रूनिक अल्फ़ाबेट कहते थे, जो लाइन या किसी वस्तु की आकृति की तरह होती थी, उन लोगों ने इसका यूज़ किया। The runic characters were such as arrows, जो रूनिक कैरेक्टर्स थे, लेटर्स थे, वो तीर की तरह थे, एक्सेस कुल्हाड़ी की तरह थे, नाइफ चाकू की तरह थे, नाइफ हैंडल चाकू का जो हैंडल होता है उसकी तरह थे, सोर्ड्स तलवार की तरह थे, टीसी और भी। Some are to be seen in moment monuments, उसमें से कुछ जो है चित्र जो है आप आपको मोन्यूमेंट पे, जो पुराने जो सामान हैं, जो इमारतें हैं, उस पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे छूट गया, यहाँ से दिस राइटिंग सिस्टम यूज्ड, ये तो हो गया। The runic alphabet were composed of sharp straight line, हाँ, ये जो रूनिक कैरेक्टर्स जो थे, रूनिक अल्फ़ाबेट का जो कैरेक्टर था वो शार्प स्ट्रेट लाइन से बने हुए थे, एकदम सीधी लाइन से, जैसे इस तरह से सीधे लाइन से इस तरह से बने हुए थे, ऐसे या ऐसे सीधा सीधा लाइन, ठीक है।
इस तरह से वो रूनिक अल्फ़ाबेट बने हुए थे। The runic characters were composed of sharp straight line without curves, बिना टेढ़ा मेढ़ा नहीं, सीधा एकदम सीधा लाइन से। Many of these letters are found on weapons, इसमें से बहुत सारे लेटर आपको हथियारों पे मिल जाएंगे, सच एज एरोज, एरो के रूप में, एक्सिस, नाइफ हैंडल्स, ठीक है, ये सब। उसके बाद ये तो बता ही दिए। Some are to be seen in monuments, monuments स्मारकों पर मिल जाएंगे, ज्वेलरी, ज्वेलरी पर मिल जाएंगे, and caskets made of bones, जो हड्डियों से जो बने हुए सामान होते हैं उस पर मिल जाएंगे। But their message are difficult to derive, लेकिन उस, उस पर जो लिखा होता है, उस पर जो लिखे होते हैं उस, उस रूनिक अल्फ़ाबेट में, उसके मैसेज को पढ़ना, उसके बात को समझना वो बहुत ही डिफ़िकल्ट है। Difficult to derive as most of them are generally symbolic, क्योंकि वो सारे सिंबल में होते हैं तो उस सिंबल को समझना जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट है। आफ्टर the sixth century, छठी शताब्दी के बाद, द स्प्रेड ऑफ क्रिश्चियनिटी, जब ईसाई धर्म, क्रिश्चियन धर्म जो है, क्रिश्चियन रिलीजन जो है जब फैलने लगा, led to the gradual use of the Roman script, उसके बाद धीरे धीरे रोमन स्क्रिप्ट की पढ़ाई शुरू होने लगी, ठीक है। रोमन स्क्रिप्ट का मतलब कौन सा, जो आज जो इंग्लिश में हम ए बी सी डी लिखते हैं वो। As this was the writing of the Latin religious text, ठीक है, जो लैटिन रिलीजियस टेक्स्ट की राइटिंग थी, the Roman alphabet adopted by the Anglo Saxons passed through some variations before it reached it present shape in modern English. ये जो रोमन अल्फ़ाबेट जो है वो एंग्लो सैक्सन के द्वारा एडॉप्ट कर लिया गया, ग्रहण कर लिया गया, ठीक है, उसको अपना लिया गया। पास्ड थ्रू सम वेरिएशंस, उसमें कुछ वेरिएशन जो है वो, वो उसमें हुआ, कुछ, कुछ बदलाव हुआ। बिफोर it reached, पहुंचने से पहले, कहाँ पहुंचने से पहले, its present shape in the modern English, modern English के शेप में, मॉडर्न इंग्लिश में उन लेटर्स को पहुंचने से पहले उसमें कुछ बदलाव किए गए, उसके बाद एंग्लो सैक्सन ने उसे अपना लिया। The old Saxons forms very super, superseded by French characters and some new letters were added to the alphabet such as Q, Q, W, W, J, J. After the Norman conquest of AD 1066, Norman जो कंक्वेस्ट हुआ, नॉर्मन जो विजय हुआ था, ठीक है, उसके बाद ओल्ड सैक्सन के द्वारा कुछ वर्ड बनाए गए, फ्रेंच कैरेक्टर से लिए गए, जैसे ये सारे वर्ड्स थे, ठीक है, अ, उसके बाद, ठीक है, तो अगले, अगला चलते हैं foreign influences on old English. Old English पर विदेशों का क्या प्रभाव पड़ा, विदेश का क्या प्रभाव पड़ा, दूसरे देशों का क्या प्रभाव पड़ा। उसके बाद है the story of English in the The story of English is the story of repeated intrusions of foreign elements into the English vocabulary. जो इंग्लिश की जो कहानी है वो रिपीटेड इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशन का मतलब होता है घुसपैठ, बिना आज्ञा का प्रवेश करना। वो बार बार, क्योंकि वो उस जगह पर इंग्लैंड में अलग-अलग जगह के लोगों ने, आक्रमणकारियों ने आक्रमण किया, ठीक है, तो इस तरह से वहाँ पर अलग-अलग फॉरेन एलिमेंट्स, अलग-अलग जगह की जो वर्ड्स हैं वो उसमें इंट्रूजन होने लगे, उसमें घुसपैठ करने लगे, मतलब इंग्लिश की वोकेबुलरी में अलग-अलग जगह के वर्ड्स घुसने लगे, ठीक है। इसलिए इंग्लिश में, ठीक है, इंग्लिश में सिर्फ इंग्लिश का वर्ड नहीं है, इंग्लिश में कई सारे वर्ड्स इंग्लिश में मिले हुए हैं। जैसे आगे वाले आने वाले चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि कौन-कौन से लैंग्वेज का वर्ड जो है वो इंग्लिश में यूज़ किया गया है। फ्रॉम the earliest time, शुरू शुरू में the country had been subjected to successive aggression. Subjected मतलब होता है के अधीन होना। जो कंट्री था वो अधीन था, किसके अधीन था? Successive aggressions by foreign invaders such as the Romans, French and Scandinavians. जो रोमन आक्रमणकारी थे, फ्रेंच आक्रमणकारी थे, स्कैंडिनेविया के आक्रमणकारी थे, उनके अधीन था ये देश एंग्लो सैक्सन्स, ठीक है, England. Earlier they brought their own language, शुरू शुरू में, शुरू में ही उन्होंने अपना भाषा वहाँ पर लाया, मतलब इन जगहों के भाषा, रोम, फ्रेंच और स्कैंडिनेविया की भाषा वहाँ पर लाई गई। बट लेटर, लेकिन बाद में, बेस्टोड ऑन इंग्लिश, इंग्लिश पर बेस्टो का मतलब होता है एकदम थोप देना, लाद देना, प्रदान करना, इंग्लिश को प्रदान किया fair share of their vocabulary, अपने वोकेबुलरी से, इन जगहों से, इन जगहों की जो अपनी इस इनके लैंग्वेज की जो वोकेबुलरी थी उससे बहुत सारे वर्ड्स इन्होंने इंग्लिश को दिया, इंग्लिश को इंग्लिश में प्रदान किया, ठीक है, जिससे इंग्लिश और मजबूत बनी। In the old English period the two major influence were Latin and Scandinavian. English के इतिहास में, old English के पीरियड में ये लैटिन लैंग्वेज और स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, ठीक है, इन दोनों लैंग्वेज का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। क्या प्रभाव पड़ा, चलिए देखते हैं आगे। आगे पढ़ते हैं। परहैप्स, शायद, no single languages has influenced English as much as Latin. Latin के अलावा, लैटिन लैंग्वेज के अलावा बाकी किसी भी भाषा ने इंग्लिश को इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं किया, प्रभावित नहीं किया। वर्ड्स इन लैटिन, लैटिन के शब्द existed in English before the coming of the Anglo Saxons. Anglo Saxon के आने से पहले लैटिन जो वर्ड्स हैं, लैटिन के वर्ड वो इंग्लिश में, इंग्लैंड में पहले से थे, एंग्लो सैक्सन के आने से पहले से। इन एंशिएंट टाइम, प्राचीन समय में, Latin had the status of a world language. Latin भाषा की जो स्थिति थी वो एक वर्ल्ड लैंग्वेज की स्थिति थी।
The languages of some European countries, कुछ यूरोपियन कंट्रीज के language which had come under Rome rule had become Romanized, ठीक है। जिस तरह जिस तरह बाद में जाके इंग्लैंड के लोगों ने बहुत सारे देशों को अपना अपने कब्जे में लिया था आक्रमण करके, ठीक है, अधिकार किया था, उसी तरह उस ज़माने में रोम, जो रोम है, रोमन साम्राज्य का विस्तार बहुत ज़्यादा हुआ था, ठीक है। तो रोमन रोम के जो लोगों लोग थे, रोमन जो रूलर्स थे, उन्होंने बहुत सारे देशों को रोमनाइज्ड कर दिया था, ठीक है। बहुत सारे देशों की जो भाषाएं थी, लैंग्वेज थी, वो बदल चुकी थी। जैसे जैसे गॉलिश जो है, गॉलिश की भाषा फ्रेंच बन चुकी थी। गॉलिश जो लैंग्वेज थी वो बदल करके फ्रेंच लैंग्वेज हो चुकी थी। गॉलिश का मतलब क्या है कि गॉलिश जो है वो गॉल नाम के जो उस उस ज़माने के, उस समय के यूरोपीय महाद्वीप जिसे जिसका नाम गॉल था, वहाँ के हिस्सों, उस क्षेत्रों में जो भाषा बोली जाती थी जिसका नाम गॉलिश था, वो बाद में चल के फ्रेंच लैंग्वेज बन गया, ठीक है। तो उसी तरह से the language of some European countries, तो यूरोपियन यूरोपीय यूरोप के देशों की कुछ देशों के जो भाषा थी वो रोमन रूल के अंतर्गत आते थे और वो रोमनाइज्ड हो जाती थी, वो भाषा रोमन भाषा में फ्रेंच लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाती थी, बदल जाता था, उस भाषा का अस्तित्व खत्म हो जाता था। हाउएवर, यद्यपि this process of Romanization was halted, halt का मतलब होता है रुकना, ठीक है, हॉल्ट का मतलब, हॉल्टेड का मतलब होगा रोका, ठीक है। जैसे ट्रेन कहीं पे रुकती है तो उसे हॉल्ट कहा जाता है ना, तो हॉल्ट मतलब होता है रुकना। हाउएवर, यद्यपि this process this process of Romanization, Romanization का जो ये प्रोसेस था वो रोका गया किसके द्वारा, by the arrival of the Anglo Saxon. जब एंग्लो सैक्सन आए इंग्लैंड में तब उन्होंने रोमनाइजेशन को रोका। And the collapse of the Roman empire, collapse का मतलब होता है खत्म होना, विनाश होना। रोमन साम्राज्य के नाश के बाद भी ये रुक गया। Most of the borrowed words, बहुत सारे उधार लिए गए शब्द in Latin relate to areas in which the supremacy of Romans was recognised. बहुत सारे ऐसे देश, बहुत सारे ऐसे जगह जहाँ पर रोमन साम्राज्य का, रोमन साम्राज्य थे, वहाँ से, वहाँ पर भी लैटिन वर्ड्स लिए गए। That is military, agriculture and trade and commerce. कहने का मतलब यहाँ पे फिर से एक बार समझाते हैं उसको। Most of the borrowed words in Latin, Latin भाषा में, लैटिन लैंग्वेज में जो वर्ड्स कुछ आए थे रिलेटेड टू द एरियाज, उन एरियाज से, उन जगह से, इन विच जहाँ पर the supremacy of Roman was recognise, जहाँ पर रोमन साम्राज्य था, ठीक है, रोमन लोगों का जहाँ पर कब्जा था, उन जगहों से कौन कौन से क्षेत्र में रोमन साम्राज्य का कब्जा था, जैसे मिलिट्री, खेती, एग्रीकल्चर, ट्रेड, व्यापार एंड कॉमर्स, ठीक है, वाणिज्य में। तो इन सारे क्षेत्रों में जो वर्ड्स जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं वो सारे वर्ड्स लैटिन लैंग्वेज में आ गए, क्योंकि वहाँ पर तो रोमन रोमन लैंग्वेज चलता था, फ्रेंच लैंग्वेज चलता चलता था, रोमन लैंग्वेज। तो ये सारे वर्ड्स इन क्षेत्र के, इन एरिया के जो वर्ड्स थे वो आ गए लैटिन लैंग्वेज में। सम एग्जाम्पल और कुछ एग्जाम्पल हैं, वॉल, टाइल, माइल, ठीक है, और भी बहुत सारे वर्ड्स जो आए थे यहाँ पर। उसके बाद आगे चलते हैं, अबाउट ए डी सिक्स हंड्रेड, छः सौ ईस्वी में Christianity began to spread in England. England में क्रिश्चियन धर्म जो है वो फैलने लगा। Together with the rise of literacy, literacy के साथ, विद्वता के साथ, ज्ञान के साथ फैलने लगा। द क्रिश्चियन मिशनरीज, जो क्रिश्चियन की जो मिशनरीज थी, संस्थाएं थी, translated a large number of Latin text mostly in Northumbrian. Latin भाषा को वो ट्रांसलेट करना शुरू कर दी क्रिश्चियनिटी ने, क्रिश्चियन ने, ठीक है, क्रिश्चियन लोगों ने, क्रिश्चियन मिशनरीज ने लैटिन लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना शुरू कर दिया, खास करके नॉर्थम्ब्रियन भाषा में। एंड मेड वर्ड ग्लॉसेज, और वर्ड को एकदम अच्छा बनाना शुरू कर दिया। जो वर्ड कुछ अलग टाइप के थे, जो बड़े थे, उसके स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक्स थी, अजीब स्पेलिंग थी, एलियन स्पेलिंग थी, उसे चेंज करना शुरू कर दिया। ग्लॉसेज मतलब चमकाना शुरू कर दिया वर्ड को। Many of the following words, नीचे लिखे गए जो बहुत सारे वर्ड्स हैं, इन एग्जिस्टेंस टुडे, जो आर, जो आज जिंदा हैं, एग्जिस्ट करते हैं, are borrowed from Latin and are related to religion, वो लैटिन भाषा के हैं और धर्म से संबंधित हैं। Heaven, hell, God, gospel, Easter, ये सारे आप पढ़ लीजिएगा वर्ड्स को, ठीक है। और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं जो लैटिन भाषा से लिए गए हैं, ठीक है। अब है स्कैंडिनेवियन इन्फ्लुएंस और on old English. Old English पर स्कैंडिनेविया का, स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज का क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। अभी तो था लैटिन लैंग्वेज का क्या प्रभाव पड़ा, अब है स्कैंडिनेविया का क्या प्रभाव पड़ा। बताए थे दो ही लैंग्वेज का प्रभाव पड़ा ज़्यादा इंग्लिश पर, एक लैटिन लैंग्वेज का और एक स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज का, इस दोनों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। The major, the second major linguistic invasion of English, English के भाषा पर जो दूसरा बहुत बड़ा जो आक्रमण हुआ, as English came as a result of Scandinavian attacks on England. जब स्कैंडिनेविया के लोगों ने, स्कैंडिनेवियन अटैक जब हुआ इंग्लैंड पर, तब इंग्लिश लैंग्वेज पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। They were the Germanic inhabitants of Norway, Sweden and Denmark. वे लोग जो थे वे नॉर्वे, स्वीडन एंड डेनमार्क के निवासी थे, ठीक है, जर्मनी के निवासी थे। हु, हु जिसने as one time neighbour of the Anglo Saxons in fifth century Europe, जो उस समय एंग्लो सैक्सन के पड़ोसी थे पांचवी शताब्दी में, were closely related to them in blood and language, जो एंग्लो सैक्सन से एकदम करीबी थे, चाहे वो खून का रिश्ता हो चाहे लैंग्वेज का रिश्ता हो। These daring सी फेयरिंग, ये जो साहस था, जो सी फेयरिंग था, जो उन्होंने जो समुद्र पार करके आया था यहाँ पर इंग्लैंड में, पीपल वेयर कॉल्ड विकिंग्स, इन लोगों को, स्कैंडिनेवियन लोगों को विकिंग्स कहा जाता था। विकिंग एज, विकिंग का जो एज था, विकिंग के लोग, लोगों ने कब तक शासन किया इंग्लैंड में?
From the middle of the eighth century to beginning of the eleventh century, eighth century के मिडिल से एलेवेंथ सेंचुरी के शुरुआत तक, दो सेंचुरी तक इन्होंने लगभग वहाँ पर राज किया, ठीक है। उसके बाद है Scandinavian influence on old English vocabulary. Old English के वोकेबुलरी पर स्कैंडिनेवियन प्रभाव का क्या प्रभाव, क्या प्रभाव पड़ा? The result of two centuries, दो सदी, जो दो शताब्दी, दो सौ साल तक जो इन्होंने राज किया यहाँ पर, of close contact with Scandinavians had an unavoidable effect on the language of the Anglo Saxon. Anglo Saxon की भाषाओं पर जो ऐसा प्रभाव पड़ा जिसे हम अवॉइड नहीं कर सकते, नज़रअंदाज नहीं कर सकते स्कैंडिनेविया का, ठीक है, स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज का। This influence was not immediately apparent, ये जो इन्फ्लुएंस था, ये जो प्रभाव पड़ा था, वो तुरंत, तुरंत नहीं दिखा, तुरंत प्रकाश में नहीं आया ये प्रभाव, because of the hostile relationship, जो एकदम दुश्मनी से भरा हुआ जो संबंध था between the Danes and the Anglo Saxon, Danes Scandinavian और एंग्लो सैक्सन के बीच में जो दुश्मनी थी उसकी वजह से इसका प्रभाव तुरंत सामने नहीं आया। Towards the end of the ninth century, ninth century के अंत में peaceful coexistence prevailed and many Danish word entering English which were very basic in nature. जो बाद में जाके नाइन्थ सेंचुरी के एंड में जाकर के पीसफुल कोएग्जिस्टेंस हो गया, ठीक है। मतलब ये जो थे स्कैंडिनेवियन और जो एंग्लो सैक्सन थे, ये एकदम शांतिपूर्वक वहाँ पर निवास करने लगे, उसकी वजह से बहुत सारा वर्ड्स जो है वो आ गया इंग्लिश में, जो नेचर में थे, एकदम बेसिक सा वर्ड है। These words entered through everyday interaction, प्रत्येक दिन के व्यवहार के फलस्वरूप, प्रत्येक दिन के वार्तालाप के फलस्वरूप ये जो सारे वर्ड्स हैं, बर्थ, बैंक, बुल, कॉल, ये सारे वर्ड्स रोज यूज़ किए जाते हैं, डेली यूज़ के वर्ड्स हैं, तो इसकी वजह से। लेकिन ये वर्ड्स कौन से हैं? स्कैंडिनेवियन वर्ड्स हैं, स्कैंडिनेविया का वर्ड है जो इंग्लिश में आ गया, ठीक है, नाइन्थ सेंचुरी के लास्ट तक। तो ये सारे वर्ड्स आप पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा स्कैंडिनेवियन बोरोइंग्स, जो स्कैंडिनेविया से, जो स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज से जो वर्ड्स आए थे, are found in family names, वो फैमिली नेम में पाए जाते हैं, एंड प्लेस नेम्स, और जगह के नाम में पाए जाते हैं स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज के words. It is interesting to notice that, ये नोटिस करना इंटरेस्टिंग है, ठीक है, इंटरेस्टिंग है ये नोटिस करना कि Scandinavian words were not restricted to nouns.
स्कैंडिनेवियन वर्ड्स जो थे वो नाउन को लेकर के रेस्ट्रिक्टेड नहीं थे, प्रतिबंधित नहीं थे। मतलब ये जो वर्ड्स हैं वो नाउन, वर्ब एंड एडजेक्टिव में भी यूज़ किए जा सकते थे। Structure words like preposition and conjunction and other forms such as pronouns and adverbs were freely borrowed. जो स्ट्रक्चर वर्ड हैं जैसे प्रीपोजिशन या कंजक्शन के जो वर्ड हैं, प्रोनाउन के वर्ड हैं, एडवर्ब के वर्ड हैं, वो एकदम फ्रीली, एकदम स्वतंत्रता से बोरोड किए गए, इसमें preposition, conjunction, noun, pronoun, adjective, verb, adverb में लाए गए। थ्री old English प्रोनाउंस, तीन old English के जो प्रोनाउन है हाई, हाइरा और him, were replaced by their Danish counterparts. इसे रिप्लेस कर दिया डेनिश वर्ड्स दे, दियर और देम, मतलब हाई बन गया दे, हाइरा बन गया दियर और हिम बन गया देम। वर्ड्स लाइक जैसे शब्द जैसे both, same, aloft, seemly, to till, fro, thou, ये सारे words are all Scandinavian in origin. ये सारे जो वर्ड्स हैं वो स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज के वर्ड हैं। But the most remarkable borrowing is are. जो सबसे जो, जो सबसे जो महत्वपूर्ण वर्ड है वो क्या है, आर है, A R E. The plural form of the most basic verb in English to be, to be का प्लूरल फॉर्म आर जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है। दस इसलिए the Scandinavian influence on old English extended beyond the vocabulary. जो स्कैंडिनेवियन लैंग्वेज का जो प्रभाव था old English पर वो शब्दकोश से परे था, शब्दकोश वोकेबुलरी से भी ज़्यादा था। To touch the grammatical system as well, क्योंकि इसने वोकेबुलरी के साथ साथ ग्रामेटिकल सिस्टम को भी टच किया था, ठीक है। और old English लिटरेचर, अब old English लिटरेचर के बारे में है, ये लास्ट ही पैराग्राफ है, इसके बाद ख़त्म हो जाएगा। The literature of the Anglo Saxon is two types. Anglo Saxon का लिटरेचर दो टाइप का है, साहित्य जो है वो लिटरेचर दो टाइप का है। The first is that, पहला वो है कि which was undoubtedly brought by Germanic tribes, जो निसंदेह जर्मनी के लोगों के द्वारा, जर्मनी के जनजातियों के द्वारा लाया गया था। When they invaded England, जब उन लोगों ने इंग्लैंड पर आक्रमण किया था। And is preserved in the oral tradition, और ओरल ट्रेडिशन में इसे रिजर्व किया गया, बचाया गया। ओरल ट्रेडिशन का मतलब होता है उस ज़माने में जब लिखा पढ़ी नहीं होती थी, बस बोलचाल के भाषा में यूज़ किया जाता था, उस समय वो वो जो है यूज़ किया गया एंग्लो सैक्सन का। The second is manifest in the songs, और दूसरा लिटरेचर जो है जो सॉन्ग में स्थिर है, प्रकट है, जो सॉन्ग में दिखता है, पोएम में, रिलीजियस राइटिंग धार्मिक ग्रंथों में, फाउंड इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स, मैन्यूस्क्रिप्ट हस्तलिपियों में, produced when literacy came to England, जब ये लिटरेसी एंग्लो सैक्सन की लिटरेसी जब इंग्लैंड में आई, तो दूसरा ये था कि जो पहला तो वो था कि जो जर्मनिक पीपल के द्वारा लाया गया था, और दूसरा वो था कि जो सॉन्ग, पोएम, रिलीजियस राइटिंग में दिखा, दिखाता, दिखता था, जो सेंटेंस, जो वर्ड्स।
दो तरह के लिटरेचर old English के उस ज़माने में थे एंग्लो सैक्सन के। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य से, only a fragment of old English, कुछ ही टुकड़े old English के, कुछ ही टुकड़े, कुछ ही भाग हैज़ सर्वाइव्ड, जीवित है, एंड द मैन्यूस्क्रिप्ट्स, और कुछ हस्तलिपियां अभी भी जीवित हैं। ये दोनों हस्तलिपि है, मैन्यूस्क्रिप्ट हैं, और ये दोनों बुक है जो old English में लिखी गई हैं, ठीक है। ये old English के बुक हैं और ये old English की हस्तलिपियां हैं। मात्र चार हस्तलिपियां और old English के बुक अभी जिंदा है और बाकी कुछ भी नहीं है, ठीक है, सब खत्म हो गया। The old English, the golden period of old English, old English का जो गोल्डन पीरियड था, जिस समय old English का बहुत विकास हुआ, literature was the era of King Alfred. Raja Alfred के समय का जो युग था, एरा था, युग, युग एरा मतलब युग होता है, वो old English के लिए सुनहरा अवसर था, सुनहरा पीरियड था। He was a King Alfred was a scholar, विद्वान थे, सोल्जर सैनिक थे, लॉ गिवर मतलब कानून के रचयिता थे, एंड रूरल और शासक भी थे। When he became king, जब वो राजा बने, there were not enough scholars to read the Latin service books. उस समय बहुत सारे विद्वान नहीं थे, पर्याप्त विद्वान स्कॉलर मतलब विद्वान नहीं थे जो लैटिन की किताबों को पढ़ सके। And the early Christian language, और उस शुरुआती का जो क्रिश्चियन लिटरेचर था उसको पढ़ सके, ऐसे विद्वान नहीं थे उस समय। King Alfred brought in teachers, King Alfred ने टीचर मंगवाया, शिक्षक मंगवाए, एंड स्कॉलर्स और विद्वान मंगवाए, फ्रॉम अब्रॉड विदेशों से, and he himself set out to translate many of the work in Latin, और उसने खुद लैटिन भाषा के कई सारे किताबों को ट्रांसलेट किया। किस में ट्रांसलेट किया, किस लैंग्वेज में? वेस्टर्न सेक्शन में, एंग्लो सैक्सन में, इंक्लूडिंग बीड्स हिस्ट्री, बीड का जो किताब है हिस्ट्री, उसको ट्रांसलेट किया। The most notable work inspired by Alfred was the Anglo Saxon Chronicle, जो सबसे नोटेबल बुक था, सबसे इंपॉर्टेंट बुक था, जो जो जिस बुक ने अल्फ्रेड अल्फ्रेड को, किंग अल्फ्रेड को इंस्पायर किया, उस बुक का नाम था the king the Anglo Saxon Chronicle. This book is the first book of English prose. ये बुक इंग्लिश प्रोज की सबसे पहली किताब थी, गद्य खंड की पहली किताब थी। And the first continuous history of your European nation in its own language, और यूरोपियन नेशन के लिए अपने लैंग्वेज में छपा हुआ ये पहला किताब था, ठीक है। उसके बाद है द ईयर 1066, दस सौ छियासठ ईस्वी जो है, marks the end of the old language, वो एंड ओल्ड लैंग्वेज का अंतिम साल था। दस सौ छियासठ ईस्वी जो है वो old English का अंतिम साल था, ठीक है। उसके बाद मॉडर्न इंग्लिश शुरू हो गया old English के बाद।
मिडिल इंग्लिश शुरू हुआ, सॉरी। The Norman conquest, जो नॉर्मन देश के जो लोग थे उनका जो विजय हुआ इंग्लैंड पर, made England into little more than a colony of France. तब जो है जब नॉर्मन लोग जीते वहाँ पर, तब इंग्लैंड जो है वो फ्रांस का एक छोटा सा कॉलोनी उपनिवेश बन के रह गया था, पूरा अधिकार नहीं था फ्रांस का वहाँ पर। French became the language of the king's court, जो फ्रेंच लैंग्वेज थी वो सिर्फ राजा के दरबार में बोली जाने वाली भाषा बन गई। जस्टिस, गवर्नेंस एंड एजुकेशन, न्याय मतलब कोर्ट कचहरी में, गवर्नेंस राजनीति में, ठीक है, सत्ता में, और एजुकेशन शिक्षा में, मतलब स्कूल कॉलेज में पढ़ाने वाली भाषा बस रह गई थी फ्रेंच, ठीक है। The language of everyday speech among the upper class in England was French. प्रत्येक दिन बोली जाने वाली भाषा जो उच्च, जो उच्च क्लास के लोगों में, जो उच्च वर्ग के लोगों में बोली जाती थी इंग्लैंड में, वो कौन सी भाषा थी? फ्रेंच थी। और जो छोटे तबके के लोग थे, गरीब लोग थे, जो निम्न परिवार थे, छोटे वर्ग के परिवार थे, वहाँ पर इंग्लिश बोली जाती थी। The Normans had no interest, जो नॉर्मन लोगों ने जो इंग्लैंड को जीता था उन लोगों के पास कोई इंटरेस्ट नहीं था, कोई रुचि नहीं थी in developing and patronising a language such as English. English जैसे भाषा को विकास करना और उसका संरक्षण करना, बचाना, इसमें नॉर्मन्स को, नॉर्मन्स को कोई इंटरेस्ट नहीं था। In the absence of adequate patronage, एक पर्याप्त, एक खास संरक्षक के अभाव में, एडिक्वेट मतलब होता है पर्याप्त, एक अच्छे संरक्षण, संरक्षक के अभाव में English literary writing almost came to a standstill. Stand still का मतलब होता है स्थिर, ठहराव। जो इंग्लिश जो साहित्य था वो ठहर गया, वो आगे नहीं बढ़ पाया नॉर्मन्स के समय में। हाउएवर, यद्यपि it continued to be the language of the masses, फिर भी ये जो लैंग्वेज है वो बहुत सारे लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा फिर भी थी, क्योंकि फ्रेंच जो है वो सिर्फ स्कूल, कॉलेज, कोर्ट कचहरी, राजा के दरबार में बोली जाती थी, वो उच्च वर्ग के द्वारा बोली जाती थी। लेकिन इंग्लिश जो है अभी भी बहुत सारे मध्यम वर्गीय परिवार और निम्न वर्गीय परिवार के द्वारा वो बोली जाती थी इंग्लिश, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Over, over a period of time, एक समय के बाद, due to close interaction and intermarriages, बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन मतलब बातचीत, लोगों से मेल मिलाप और इंटरमैरिज जो अंतर्जातीय विवाह होता है उसकी वजह से इंग्लिश बिगेन रिप्लेसिंग फ्रेंच, क्योंकि इंग्लिश के जो इंग्लैंड के जो लोग थे जो इंग्लिश बोलते थे वो जब फ्रेंच बोलने वाले लोगों से जब शादी करने लगे उसके बाद English began replacing French, English ने क्या किया, फ्रेंच लैंग्वेज को रिप्लेस करना शुरू किया, हटाना शुरू कर दिया। फर्स्ट इन द होम, सबसे पहले घरों में फ्रेंच हटने लगा, इंग्लिश बोली जाने लगी। And later in the offices and schools, और बाद में ऑफिस और स्कूल में भी इंग्लिश बोली जाने लगी, इंग्लिश का यूज़ होने लगा। The children of nobility, nobility का मतलब होता है जो कुलीन परिवार के लोग होते थे, जो बड़े परिवार के लोग होते थे, The children of nobility spoke English as their mother tongue, वो इंग्लिश को मातृभाषा के रूप में बोलने लगे। And had to be taught French in school, और फ्रेंच जो है वो स्कूल में सिखाई जाने लगी। दस इसलिए the English language survived the out onslaught of the French rulers, French शासकों के द्वारा जो, जो आक्रमण हुआ, ऑनस्लॉट का मतलब होता है हमला, आक्रमण होना, हमला होना, हमले से इंग्लिश बच गई, खुद को जीवित कर पाई बाद में। मोर ओवर, आखिरकार English was restored to English kings within 150 years of the Normans conquest conquest. Norman के विजय के एक डेढ़ सौ साल के बाद इंग्लिश ने फिर से अपना जगह बना लिया, खुद को रीस्टोर कर लिया, बाकी सारी भाषाएं हट गई, अब इंग्लिश जो है वो इंग्लैंड की एक भाषा बन गई। ठीक है, तो old English के बारे में ये था। अगले वीडियो में हम लोग अगला जो चैप्टर है मिड इंग्लिश की, मिडिल इंग्लिश के बारे में पढ़ेंगे कि ये किसने कैसे विकास किया, उसके बाद मॉडर्न इंग्लिश के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है? तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और मेरा नया चैनल है प्राउड टू बी बिहारी, उस पर भी उससे भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। और अगर आपको कुछ पूछना हो तो टेलीग्राम पे चैनल है Tutorial planet सर्च कीजिएगा, उस पर भी आप पूछ सकते हैं। ठीक है, thank you so much, bye bye, take care. बहुत सारे चैप्टर का बना हुआ है, जाके देखें, एक्सप्लेनेशन किया हुआ है, देखें, अच्छा लगेगा। Clear, bye.